रक्षाबंधन की आप सबको ढेरों बधाइयाँ। जितने भी भाई बहन हैं उन सब का प्यार यूं ही बरकरार रहे, उनके बीच में स्नेह बना रहे, ऐसी कामना करती हूँ और आज की वीडियो स्टार्ट करती हूँ। आज की वीडियो काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। जितने भी पहले के लोग होते थे, अगर आप अपने 20 साल पहले, 30 साल पहले जो भी आपकी माँ, दादी, जो भी लोग होंगे, वो लोग यही बताते थे कि हमारे पाँच पाँच बच्चे हो गए और वो भी बिल्कुल Normal हो गए। तो ये कैसे पॉसिबल होता था, इनके पीछे क्या ऐसी चीज़ें थी जो कि वो daily day to day life में करती थी और ये चीज़ उनके लिए सक्सेसफुल हो गई। आज क्या होता है कि हम बस टिप्स को फॉलो करते रहते हैं, बहुत सारे उपाय करते रहते हैं और जब आप हॉस्पिटल में पहुंचते हैं तो कुछ कारण की वजह से आपका सी सेक्शन कर दिया जाता है। डॉक्टर्स के अलग-अलग अपने ओपिनियन होते होंगे, उनको अगर सी सेक्शन लगता होगा तो ही वो बोलते हैं, लेकिन पहले की डिलीवरी और अब की डिलीवरी में इतना ज़्यादा डिफरेंस क्यों हुआ है, क्यों लोग इतना ज़्यादा Normal delivery इतनी नहीं होती है, उसके पीछे भी कारण है। और इस वीडियो में मैं आपको ये भी बताऊंगी कि अगर आपने दो से तीन काम इस तरह के कर लिए जब से आपका लेबर पेन स्टार्ट होता है और उस टाइम से अगर आपने एकदम से, मतलब आपकी डिलीवरी चाहे दो घंटे में हो रही हो या पाँच घंटे या दस घंटे में है, जब से आपका लेबर पेन स्टार्ट हो गया आपको इमीडिएटली उसके बाद से ये सारी चीज़ें कर देनी है ताकि जो और भी ज़्यादा फेवरेबल कंडीशन बने आपकी Normal delivery के। वीडियो काफ़ी इन्फॉर्मेटिव है, मैं रिक्वेस्ट यही करूंगी कि आप शुरू से लेकर लास्ट तक ज़रूर देखें, क्योंकि मुझे खुद ही नहीं पता रहता है कि कौन सी इंपॉर्टेंट बात मैं कब बोल दूं, स्टार्टिंग में बोल दूं, बीच में बोल दूं या लास्ट में बोल दूं। तो आप बेझिझक होकर पूरी वीडियो देखें, क्योंकि कई बार क्या होता है कि हम बहुत सारी चीज़ें देखते रहते हैं, ऐसे ऐसे कार्टून या ऐसे ऐसे कॉमिक देखते रहते हैं, कॉमेडी देखते रहते हैं जिसका कोई रियलिटी के लिए मकसद नहीं है, लेकिन जो ज़रूरी वीडियो है उसको हम लोग स्किप कर देते हैं। तो विदाउट स्किप किए आप इस वीडियो को ज़रूर देखें। नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम हर्षिता वर्मा है और आपका मेरे channel twins my world care पे बहुत बहुत स्वागत है। पहले की डिलीवरीज इतनी Normal होती क्यों थी, वो भी पाँच पाँच छः छः बच्चे, और बहुत सारी ऐसी डिलीवरीज होती थी कि दस दस बच्चे एक एक घर में एक एक लेडी टेन बेबीज़ को भी वो आराम से नॉर्मली भी डिलीवर कर देती थी। उसका मेन रीज़न ये था कि उनकी जो लाइफ स्टाइल रहती थी बहुत ज़्यादा एक्टिव थी। उनको अगर Normal खाना भी बनाना है तो आटा चक्की का इस्तेमाल करने के बाद ही आटा मिलता था। आटा मिलने के बाद वो घर के इतने सारे परिवारों का खाना बनाना और बहुत ज़्यादा हार्ड वर्क करना। दूसरी इंपॉर्टेंट चीज़, अगर Normal सा मसाला भी पीसना है तो आपको सिलबट्टे का इस्तेमाल करना है, जिसमें आपको प्रॉपर आपकी अच्छी तरह से एक्सरसाइज होती है। यानी कि जो इंसान जो जांता चलाएगा, जो चक्की चलाएगा और उसको बहुत ज़्यादा उसके सिलबट्टे का इस्तेमाल उसको रेगुलर तीन टाइम चार टाइम करना है, तो आप बताइए कि उनकी बॉडी इतनी एक्टिव और लचीली क्यों नहीं होगी। और पहले पशुओं को भी पालन करने का भी बहुत ज़्यादा ये था चलन था, हर घर में एक दो गाय या भैंसें ज़रूर होती थी, और अगर कुछ नहीं है, अगर गरीब परिवार है तो बकरी का भी पालन किया जाता था। तो जितनी लाइफ स्टाइल आपकी हेल्दी रहेगी, नेचुरल रहेगी, उतना आप नेचुरली भी डिलीवर करने के लिए कैपेबल रहेंगे। अब रही बात कि अब पहले और आपकी सिचुएशन में बहुत ज़्यादा डिफरेंस है, मैं मानती हूँ इसको चीज़ को एग्री कर रही हूँ। तो एग्री कर रही हूँ तो अब क्या उपाय है कि अब Normal delivery हो सकती है। तो Normal delivery के लिए जो सबसे फेवरेबल कंडीशन है वो है, सबसे पहले तो आप ये देखिए कि आपकी delivery जो आपकी pregnancy है वो पहले हेल्दी है या नहीं है, क्योंकि अगर आपकी pregnancy हाई रिस्क है तो आप Normal delivery एक्सपेक्ट नहीं कर सकते हैं। पहले आप अपनी delivery को देखिए कि आपकी जो, मैं क्या बोल रही हूँ, पहले आप अपनी डिलीव पहले आप अपनी pregnancy को ये देखिए कि अगर आपके सारे रिपोर्ट्स अच्छे हैं, कहीं कोई कॉम्प्लिकेशन नहीं है, तो ऑब्वियस सी बात है कि आपके चांसेस अच्छे बनते हैं। वहीं पर आपको प्लेसेंटा की पोजीशन भी देखनी है कि प्लेसेंटा की पोजीशन लो लाइंग नहीं है, बिल्कुल सेफ है, उसकी जो पोजीशनिंग है सेफ है, बच्चे की पोजीशन सही है, बच्चा सिफेलिक में भी है, तो आपकी Normal delivery होने के चांसेस बनते हैं। उसके बाद इंपॉर्टेंट फैक्टर आता है आपका सर्विक्स का माउथ, यानी कि जो सर्विक्स की ओपनिंग होती है, अगर उसकी ओपनिंग 10 सेंटीमीटर नहीं खुलती है तब तक आपकी Normal delivery नहीं होती है। यानी कि अगर Normal pregnancy की बात की जाए तो जब जैसे जैसे बच्चे का दबाव नीचे बढ़ता जाता है, जैसे जैसे आप अपने जेस्टेशन एज में यानी कि pregnancy के एज में आगे बढ़ते हैं, तो बच्चे का जो पूरा भार होता है, एमिनोटिक द्रव्य होता है, या पूरा अगर देखा जाए तो उसका सारा का सारा प्रेशर आपके पेल्विक रीजन में पड़ता है और वहाँ की जो इंटरनल ऑस होती है वो खुलना शुरू होती है। तो घर पर ही अगर आप महसूस करिएगा 2 से 3 सेंटीमीटर वहीं पर ओपन होता है, लेकिन रही बात कि इतने ओपन होने से नहीं होगा, जब तक आपका 10 सेंटीमीटर नहीं होगा तब तक ये ओपन मतलब ये आपकी Normal delivery पॉसिबल नहीं हो सकती है। इस बात को आपको गांठ ज़रूर बांध लेनी है। तो अब क्या करना है कि अब जब आपका लेबर पेन जब स्टार्ट होता है, मान लीजिए कि जब आपका वाटर का डिस्चार्ज हो गया, तो उस टाइम पे तो आपको घर में वेट करने की ज़रूरत नहीं है, इमीडिएटली आप मेडिकल हेल्प लीजिए, नियर बाई डॉक्टर हैं उनसे आप विजिट करिए और अपने आगे की जो भी प्रोसेस है वो आपको समझा देंगे। लेकिन अगर आपको दर्द हल्का हल्का कमर से स्टार्ट हो गया है, कमर से आपका दर्द स्टार्ट है, पेल्विक रीजन पे भी काफ़ी ज़्यादा प्रेशर पड़ रहा है, बार बार आपको यूरिन का प्रेशर आ रहा है, आपको लूज मोशन भी स्टार्ट हो गया है, तो ये लेबर के साइंस हैं। अगर ये साइन दिख रही है तो सबसे पहले आपको क्या करना है, वॉकिंग करना शुरू कर देना है, चाहे माँ थक रही हो या नहीं थक रही हो। कई बार क्या होता है कि हम ये सोचते हैं कि माँ बहुत थक रही है तो उस टाइम पे उनको एनर्जी नहीं मिलेगी, लेकिन यकीन मानिए दोस्तों, माँ के अंदर इतनी ताकत होती है ना कि जितना भी प्रेशर या जितना भी दर्द सहना होता है, एक माँ इतनी कैपेबल होती है कि वो दर्द सह ही लेती हैं। तो आपको इस बात की टेंशन लेनी ही नहीं है कि एनर्जी नहीं मिलेगी। लेकिन अगर आप मूवमेंट में रहिएगा, जितना आप मूव करिएगा, चलते रहिएगा, उतना आपके सर्विक्स का पे अच्छा दबाव पड़ेगा और ये जल्दी खुल जाएगी। और जल्दी खुलेगी इसका मतलब कि आपकी Normal delivery जो 10 घंटे चलने वाली थी, 20 घंटे चलने वाली थी, वो मान लीजिए कि 5 घंटे में या 4 घंटे में अगर delivery आपकी हो जाती है, और जैसे ही एज सुना है जैसे ही आपका बच्चा आउट होता है, यकीन मानिए दोस्तों आपको किसी तरह का पेन फील नहीं होगा। अगर एपिजियोटॉमी है तो वो एक अलग बात है, लेकिन मैं Normal delivery की बात कर रही हूँ, उस टाइम पे आपको फील ही नहीं होगा इतना दर्द, क्योंकि जिस प्रेशर में आप रहते हैं आपको एपिजियोटॉमी का भी दर्द फील नहीं होगा। एक बार केवल बच्चा आउट हो जाए आपको दर्द बहुत कम फील होगा।
तो मैं आपको यही बताना चाहूँगी कि आप बिना थके, मतलब आपको अगर लग रहा है कि मैं थक रही हूँ तो थोड़ी देर के लिए आप रेस्ट कर लीजिए, पाँच से दस मिनट बीस मिनट आप रेस्ट कर लीजिए, लेकिन चलना आपको स्किप नहीं करना। हॉस्पिटल भी अगर आप पहुँच गए हैं तो आपको कंटिन्यूसली मूव करते रहना है। आप मूव करिएगा जितना उतना आपके सर्विक्स पे अच्छा प्रेशर पड़ेगा। और आप चाहे मान लीजिए कि आपको थकावट हो रही है, मैं समझ सकती हूँ कि उस टाइम पे महिलाओं की सिचुएशन अलग होती है, तो आप जहाँ पर हैं वहाँ पर ही आप उठक बैठक लगाना, यानी कि जो स्क्वाटिंग होती है वो लगाना शुरू कर दें। उठक बैठक जब अब जब आप लगाइएगा तो जो आपके पेल्विक रीजन होते हैं थोड़े से फ्लेक्सिबल और होना शुरू हो जाएंगे। फ्लेक्सिबल होंगे तो ऑब्वियसली बच्चा, ऑब्वियसली बात है कि बच्चा जल्दी नीचे सरकेगा। तो इसीलिए ये दो काम जो कि मैंने अपने थंबनेल में भी लगाया है, आपको ये दो काम ज़रूर करने चाहिए। अगर आप चल नहीं सकते हैं तो आप स्क्वाटिंग करिए और ये दोनों काम आपको कंटिन्यूस करना है। अगर आप थक रहे हैं तो थोड़ा सा आपको मन करे कुछ पानी पीने का, जूस पीने का, तो आप ले सकते हैं, लिक्विड डाइट ले सकते हैं, लेकिन हेवी भोजन करने से आपको स्ट्रिक्टली नो, हेवी भोजन नहीं करना है, क्योंकि जितना आपका पेट हल्का होगा उतना आप डिलीवरी में अच्छे से प्रेशर भी लगा पाइएगा, फ्रीली आप रहिएगा। क्योंकि आप देखते होंगे डेली डे टू डे लाइफ में क्या होता है कि हम अगर बहुत ज़्यादा अगर खाना खा लेते हैं तो हम इतने एक्टिव नहीं फील करते हैं। उसी तरह से डिलीवरी के समय आपको बहुत ज़्यादा चीज़ें नहीं खानी होती हैं। दो तीन खजूर खा लीजिए, गर्म पानी पी लीजिए, जूसेस पी लीजिए, इतने से आपको अच्छी एनर्जी मिल जाएगी और जितनी अच्छी एनर्जी मिलेगी उतना आपको पुश करने में भी बहुत ज़्यादा हेल्प मिलेगी। तो मुझे लगता है कि सारी बातें एक दोस्त की तरह, एक बहन की तरह मैंने अच्छे से आपको समझाई है। तो अगर ये बातें आपको समझ में आई हैं तो डेफिनेटली इसको फॉलो ज़रूर करिएगा। और कुछ कन्फ्यूज़न रहती है तो माँ है, सासू माँ है, ननद है, आपकी बहन है, जिससे भी आपको पूछना है, भाभी है, जिससे भी आपको कंसल्ट करना है आप पूछिए, वो आपको यही सारी चीज़ें बताएंगी। और साथ ही साथ और सबसे बड़ी चीज़ कि आपके पास में डॉक्टर है तो डॉक्टर की इमीडिएटली हेल्प लेना ज़रूरी है और डॉक्टर भी आपको बताएंगे कि आपके लिए क्या सही है, किस तरह से सर्विक्स का माउथ जल्दी ओपन होगा और जितना जल्दी ओपन होगा, यकीन मानिए दोस्तों, आपकी डिलीवरी जल्दी होगी तो लेबर पेन भी आपको जल्दी महसूस नहीं होगा, मतलब तुरंत से ख़त्म हो जाएगा। अगर मान लीजिए कि कोई प्रोसेस लंबी चलने वाली है तो ऑब्वियस सी बात है कि वो दर्द भी लंबा खींचेगा, लेकिन अगर आपका काम ही हो गया तीन घंटे में तो फिर आपको पेन क्यों होगा बाद में। तो इसलिए आपको बिल्कुल बिना टेंशन के आराम से जाइए, ऊपर वाले का नाम लीजिए, पॉजिटिव रहिए। जितना ज़्यादा आप सकारात्मक रहिएगा उतना अच्छे से आपकी डिलीवरी हो जाएगी। मन में विश्वास रखिए, सब ठीक हो जाएगा। अगर ये वीडियो अच्छी लगी तो प्लीज़ लाइक कर दीजिएगा। अपने दोस्तों के साथ शेयर नहीं किया है तो बिल्कुल शेयर करिए उनको, मेरा चैनल करिए, मेरे वीडियोस करिए, शेयर करिए और साथ ही साथ मुझे इंस्टाग्राम पे और फेसबुक के पेज को लाइक करना बिल्कुल ना भूलें। Thank you so much for watching Twins My World Care.